नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं मनीषा। आज हम लोग जानेंगे होलिका दहन से पूर्व हम कैसे पूजा करें। दोस्तों, होलिका दहन से पूर्व हर परिवार में अलग अलग पूजन करने की परंपरा होती है। कहीं कहीं पे इसे बिसौरा के पूजा के नाम से भी जाना जाता है। ऐसा मान्यता होती है कि जब भी घर में कोई भी पकवान बनने से पूर्व हमें विसौरा की पूजा करना अति आवश्यक होता है और इस विसौरा की पूजा में जो सामग्री विशेष होती है उसमें गुड़ की गुजिया चढ़ाने का महत्व होता है। ये अपने कुल परंपरा के हिसाब से अलग अलग चीजें चढ़ाई जाती हैं। कहीं कहीं पे जितनी भी चीजें आपने जैसे कि पापड़, चिप्स या जो भी आपने बनाए हैं उनको भी अर्पित किया जाता है और सारी चीजें आप एक थाल में सजा लीजिए। अपने घर की खास परंपरा होती है, उसके साथ में आपको जो पूजन सामग्री के लिए सामान्यतः आवश्यकता होगी वही चाहिए होती है। इसके पहले जो हमने वीडियो दिया है आपको उसमें पूजन की सारी सामग्री विस्तार पूर्वक है, आप चाहें तो उसे चेकआउट कर सकते हैं। लिंक हम डिस्क्रिप्शन में अवश्य दे देंगे। और दोस्तों, अपने घर में आप परिवार में पूछ लें, जैसे होता हो उसी प्रकार से किया जाता है। और इसको करने के लिए आपको होलिकाष्टक जब ये प्रारंभ हो जाता है उसी में आप एक कोई दिन पसंद कर लें, जैसे कि फ्राइडे या फिर सैटरडे, इन दिनों में ही देवियों की पूजा की जाती है। तो इसी मान्यता के साथ में आपने ये पूजन करना है। और अपने घर से दाहिने आपका, जब आप अपने घर से निकलने लगेंगे तो जो दाहिने हाथ से होलिका का स्तंभ लगा होता है, कहीं भी आपके चौराहे पे आपके घर से निकलते ही जो पहला स्तंभ होगा वहीं पे पूजा करने की परंपरा होती है। तो ऐसा वहां पे आपने पूरी सामग्री जो थाल है सजा के ले जाएंगे, जिसमें गुड़ की गुजिया का विशेष महत्व होता है। और ये आटे की गुजिया होती है जिसमें आटे का इस्तेमाल किया जाता है और इसे तेल में डीप फ्राई किया जाता है और आटे का ही दीपक लगाया जाता है और जिसमें कलाई नारा से दीप प्रज्वलित किया जाता है। तो इस तरीके से अपने अपने घर की अलग अलग तरीके से परंपराएं होती हैं, आप समझ लें। हमारे परिवार में जो होता है वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इस तरीके से आप थाल सजा लें और उसके बाद आप अपने जहाँ पे होलिका का स्तंभ लगा है वहां पे जाएं और सर्वप्रथम आपने वहां पे प्रणाम करना है, क्योंकि आप अपनी थाल की सामग्री रखकर प्रणाम करें। और उसके बाद एक लोटे में जो आपने जल लिया है उसको चारों ओर एक प्रकार से परिक्रमा हो जाएगी और एक प्रकार से आपका शुद्धि भी हो जाएगा। तो आपने चारों ओर होलिका के घूमना है और प्रणाम करना है। उसके बाद एक स्थान आप पसंद कर लें, वहीं पे जमीन में थोड़ी सी साफ सफाई करने के बाद आपको एक छोटी सी रंगोली बनानी है और गणपति जी का स्मरण करना है। किसी भी पूजा पाठ करने से पहले गणपति स्मरण का बहुत बड़ा महत्व रहता है, तो इसलिए आप गणपति के स्मरण करें और सारी चीजें वहां पे आप धीरे धीरे अर्पित करें, जैसे कि कुमकुम, हल्दी, अक्षत और पुष्प समर्पित करें। उसके बाद आपने जो मीठा यानी कि बताशे का भोग लगाएं और जो आपका पारंपरिक भोग है उसे भी आपने वहां पे अर्पित करना है। तो इस तरीके से आप धूप दीप दिखाएं, पूजन करें और फिर बाद में जो होलिका का पूजन सामग्री है वो होलिका के लिए जो लकड़ियां एकत्रित हैं आपको वहां पे एक हो सके तो लाल रंग की चुन्नी चढ़ानी है, उस पे आपको जो बड़कुल्ले की माला है उसे भी लगाना है। जो आप नया अनाज कुछ भी ले गए हैं, जो मूंग है, सरसों है, चना है, इस तरह की कोई नए अनाज आप उसमें डाल सकते हैं और प्रणाम कर सकते हैं। और मीठा सामग्री जो आप गुजिया है, बताशे हैं, वो सारी चीजें वहां पे अर्पित करें। उसके बाद कच्चा सूत या फिर कलाई नारे से आपको चारों तरफ तीन या पांच बार उसको बांध देना है और फिर बांधने के बाद आपने प्रणाम करना है अपने घर की सुख समृद्धि के लिए, अपने परिवार, अपने समाज, देश की रक्षा के लिए, क्योंकि ये वो एक राक्षसनी है तो राक्षसनी को इस तरीके से हम कुछ चीजें अर्पित करके उसे प्रसन्न करने की कोशिश करते हैं, ऐसी कामना करते हैं कि हमारे समाज की रक्षा हो। तो बस इसी भावना के साथ आपने पूजन करना है। उसके बाद वापस आप अपने घर को चले आए। इस तरीके से ये होलिका दहन से पहले की पूजन विधि है या फिर विसौरा की पूजा विधि आप इसे कह सकते हैं। यदि हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें न्यू वीडियोस के लिए। Thank you.